आज हम डिस्कस करने वाले हैं सबसे लास्ट चैप्टर Organic Chemistry का ये पार्ट है। बहुत इंपॉर्टेंट ये वाला चैप्टर है आपके लिए और इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं। तो मैं आपको एक एक करके सभी चीज़ों के बारे में एक्सप्लेन करता हूँ, लेकिन फ़िलहाल आपको ये जानना है कि सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले क्वेश्चंस कौन-कौन से हैं। तो इसमें आपके सबसे ज़्यादा क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि कार्बन के इतने सारे यौगिक आपके ब्रह्मांड में उपस्थित है, इसके पीछे का रीज़न क्या है, मतलब कार्बन जो है इतना ज़्यादा यौगिक क्यों बनाता है। तो एक क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाता है तो इसको आप कैसे रिप्रेजेंट करोगे। इसको लिखने के लिए आपको कुछ पॉइंट का सहारा लेना पड़ेगा, उन्हीं पॉइंट वाइज पॉइंट मैं आपको आज बताने वाला हूँ, ठीक है। सबसे पहले मैं पहले पॉइंट की तरफ चलता हूँ। पहला पॉइंट आपको देखना है कि कार्बन की चतुःसंयोजकता। इसका मतलब ये है कि अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको मालूम चलेगा कि जो कार्बन की बैलेंसी होती है वो बैलेंसी होती है आपकी चार। कार्बन की चार बैलेंसी होती है, जिसके कारण कार्बन जो है बहुत ज़्यादा कंपाउंड को बनाता है। जैसे कि आप यहाँ से देख पा रहे होंगे कि कार्बन परमाणु जो होता है ये टेट्रावैलेंट होता है। टेट्रावैलेंट मतलब कि इसकी बैलेंसी जो होती है वो चार होती है। इसका मतलब इसके एक परमाणु जो होते हैं ये चार, अ, परमाणु के साथ संयोग कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात ये हो सकती है कि कार्बन जो है अन्य परमाणुओं के साथ डबल बॉन्ड भी बना सकता है और ट्रिपल बॉन्ड भी बना सकता है। जैसे कि अगर कार्बन सिंगल बॉन्ड बनाता है तो वो मीथेन ये वाला यौगिक आपका बनाता है। कार्बन अगर डबल बॉन्ड बनाता है तो कार्बन डाइऑक्साइड बना सकता है। कार्बन ऑक्सीजन के साथ हमेशा डबल बॉन्ड में अटैच रहता है। इसी कारण कार्बन एक और यौगिक आपका बनाता है हाइड्रोजन साइनाइड, जिसका फॉर्मूला एच सी एन होता है। इसमें कार्बन हाइड्रोजन के साथ सिंगल बॉन्ड के साथ और कार्बन नाइट्रोजन के साथ ट्रिपल बॉन्ड के साथ संयोजित रहता है, ठीक है। तो आपने देखा कि यहाँ पे पहले एग्जाम्पल में आपने देखा कि कार्बन सिंगल बॉन्ड बनाया, दूसरे में देखा कार्बन ने डबल बॉन्ड बनाया, तीसरे में देखा कि कार्बन ने ट्रिपल बॉन्ड बनाया। तो ये जो आप देख रहे हो तो इसमें आपको ये पता चल रहा है कि कार्बन जो है बहुत सारे कंपाउंड बना सकता है इस तरीके से, क्योंकि ये सिंगल बॉन्ड में भी अटैच हो सकता है, डबल बॉन्ड में भी, ट्रिपल बॉन्ड में भी। इसी चीज़ को आपको जो है टॉपिक वाइज करके लिखना है, क्योंकि टॉपिक वाइज करके लिखेंगे तो अच्छे तरीके से आपको नंबर मिलेगा। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं आपसे तो नेक्स्ट आपका जो आता है यहाँ पे दूसरा अगर आप हेडिंग डालोगे तो आपको ये देखना है कि कार्बन की चारों संयोजकता में क्या-क्या समतुल्यता होती है, ठीक है। इसको अगर आप अच्छे से देखोगे तो आपको मालूम चलेगा कि जो कार्बन होता है इनकी संयोजकता तो चार होती है, और जब कार्बन की संयोजकता दोस्तों क्या होती है, चार होती है, तो इनकी चारों संयोजकताएं बराबर होती है, ठीक है। मतलब सिमेट्रिकल रूप में अरेंज होती हैं इनकी चारों संयोजकताएं, और इनकी चारों संयोजकताओं को आप चार ऐसे लाइन के द्वारा प्रदर्शित कर सकते हैं। अब इन चारों संयोजकताओं पे कभी हाइड्रोजन लगता है, अगर ऑक्सीजन लगा है तो कार्बन डबल बॉन्ड के साथ होगा। इस तरीके से आपका ये संयोजित रहता है। लेकिन आपको ये देखना है कि जो चारों संयोजकताएं हैं वो कैसे आपकी अरेंज रहेंगी, तो सममित रूप में अरेंज रहेगी। तीसरा और ये सबसे इंपॉर्टेंट हेडिंग है आपका, ये तीसरा वाला जो हेडिंग है सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण हेडिंग आपका निकल के ये आता है। देखिए कैसे, तीसरा हेडिंग आपका ये कह रहा है कार्बन परमाणु की बंधन क्षमता, मतलब linking capacity of carbon atom. इस तरीके से आप हेडिंग दे करके लिखेंगे तभी जा करके कुछ हो पाएगा, अगर हेडिंग नहीं देंगे तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगा आपको नंबर मिलना, ठीक है। तो देखिए मैं आपको बताता हूँ कि कार्बन परमाणु की बंधन क्षमता में आपको क्या देखना है कि कार्बन परमाणुओं में एक दूसरे से संयोजित होने की जो शक्ति होती है वो बहुत अधिक होती है। कहने का मतलब ये है कि कार्बन जो है कार्बन के साथ संयोजित हो सकता है, कार्बन कार्बन के साथ सिंगल बॉन्ड में भी संयोजित हो सकता है, कार्बन कार्बन के साथ डबल बॉन्ड में भी संयोजित हो सकता है, कार्बन कार्बन के साथ ट्रिपल बॉन्ड में भी संयोजित हो सकता है। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हेडिंग है। इस हेडिंग के द्वारा अगर आप अपने आंसर को लिखते हो तो काफ़ी अच्छे नंबर मिलेंगे, और अगर हेडिंग के द्वारा आंसर को नहीं लिखोगे तो फिर मुश्किल हो जाएगा आपको नंबर मिलना। समझ में आ रहा है आपको? तो ये बातें आपको ध्यान दे करके देखनी है। अब कार्बन जो परमाणु होते हैं, ये बात आप यहाँ से थोड़ा सा ध्यान से देखिए, मैं जो आपको बताने वाला हूँ कि जो कार्बन परमाणु होते हैं ये परस्पर संयुक्त होकर के दो प्रकार की श्रृंखलाएं बनाते हैं, ठीक है। कार्बन परमाणु परस्पर जो है ये संयोजित होकर के ये दो प्रकार की श्रृंखलाएं बनाते हैं। देखिए कौन-कौन सी श्रृंखलाएं बनती हैं। सबसे पहला जो बनता है ये बनता है आपका ओपन चेन, जिसको हम विवृत श्रृंखला कहते हैं। सेकंड आपका बनता है क्लोज्ड चेन, जिसको हम संवृत्त श्रृंखला कहते हैं, ठीक है। आप इस चीज़ को ज़रूर ध्यान दीजिएगा यहाँ से, ओके। अब आप यहाँ से देखिए थोड़ा सा कैसे आपको बनता है। अगर आपका ओपन चेन का कंपाउंड बनेगा, यहाँ पे आप देखिए ये आप जो कंपाउंड देख रहे हैं इसमें तीन कार्बन जो है एक दूसरे के साथ ओपन चेन में अटैच है। यहाँ पे भी आप देख रहे हैं कि तीन कार्बन परमाणु एक दूसरे के साथ ओपन चेन में अटैच है। यहाँ पे भी आप देख रहे हैं कि कार्बन परमाणु एक दूसरे के साथ ओपन, ओपन चेन में अटैच है। लेकिन पहले वाले में आपने देखा कि कार्बन कार्बन के साथ सिंगल बॉन्ड है, दूसरे वाले में देखा कि कार्बन कार्बन के साथ डबल बॉन्ड है, तीसरे वाले में आपने देखा कि कार्बन कार्बन के साथ क्या है आपका ट्रिपल बॉन्ड है। तो ओवरऑल आपका ये हो रहा है, ओवरऑल ओवरऑल आपका ये बनाया जा रहा है कि जब ओपन चेन में कार्बन अरेंज होता है तो वो तीनों प्रकार के बंध को बना सकता है, ठीक है। ओपन चेन में carbon single bond, double bond और ट्रिपल बॉन्ड भी बना सकता है। अब आप यहाँ पे क्लोज चेन का एग्जाम्पल देखिए। क्लोज चेन बनाने के लिए सबसे पहले आपको ये देखना है कि क्वेश्चंस क्या पूछे जाते हैं। क्वेश्चंस ये पूछे जाते हैं कि भैया क्लोज चेन बनाने के लिए आपको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि क्लोज चेन अगर आप बना रहे हैं मान लीजिए, तो उसके लिए मिनिमम नंबर ऑफ कार्बन कितना चाहिए। तो मिनिमम नंबर ऑफ कार्बन जो है आपके पास तीन होने चाहिए। अगर आपके पास तीन से कम कार्बन है तो आपका क्लोज चेन का फॉर्मेशन नहीं हो पाएगा। तीन चार पाँच आप कितने भी कार्बन ले सकते हैं, लेकिन मिनिमम आपको तीन कार्बन होना ही चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान से देखनी है। और इसमें भी आपका सेम होता है, अगर रिंग टाइप स्ट्रक्चर में कार्बन जुड़ता है तो वो डबल बॉन्ड भी बना सकता है, सिंगल बॉन्ड भी बना सकता है, ठीक है। उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। बस ये है कि आपके जो कार्बन की बैलेंसी है वो सेटिस्फाई होनी चाहिए, ठीक है।
नेक्स्ट टॉपिक है आपका, और ये भी आपका इसी आंसर में आप लिखोगे तो इसको भी आप हेडिंग बना करके लिखोगे। ये है आपका संयोजकताओं की क्या व्यवस्था होती है, क्या अरेंजमेंट होती है, ठीक है। तो संयोजकताओं की व्यवस्था के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों, तो संयोजकता की जो व्यवस्था होती है इसमें कार्बन परमाणु की जो ये आपकी संयोजकता है, चारों संयोजकता एक तल में नहीं होती है, इनका जो स्थान होता है वो विभिन्न होता है। इस तथ्यों से आपका स्पष्ट हो जाएगा कि क्लोरोमीथेन केवल एक रूप एक रूप में पाई जाती है, जबकि इसके दो समावयवी भी हो सकते हैं, ठीक है। ये देखिए आप, समावयवता कहने का मतलब है कि इसका जो स्ट्रक्चर होगा दोस्तों, इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला तो सेम होगा, लेकिन इसका जो स्ट्रक्चर होगा वो डिफरेंट होगा। अब आप यहाँ पे देखिए C S two C L two यहाँ पे आपके पास एक यौगिक है, इसमें क्लोरीन देखिए आप किस किस पोजीशन पे लगा हुआ है। अब इसमें भी आप क्लोरीन देख सकते हैं कहाँ कहाँ लगा हुआ है। तो बस आपने ये देखा कि मतलब पोजीशन बदलने के बाद भी आपका कार्बन की चारों संयोजकताएं एक तल में नहीं होती है, ठीक है। अब अगर एक्चुअल अगर हम बात करें तो जो कार्बन की चारों संयोजकताएं होती हैं, इसको वांट हाफ नाम के वैज्ञानिक ने यह अनुमान लगाया कि जो कार्बन की परमाणु होता है उनमें आपका रेगुलर टेट्राहेड्रन आपका होता है और केंद्र में आपका कार्बन की परमाणु होती है। इनमें दो बॉन्ड के बीच में आपका कुछ एंगल का फॉर्मेशन होता है, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये जो एंगल होता है आपका 109 डिग्री 28 मिनट का कोण होता है, ठीक है। एक मिनट इसको आप अच्छे से देख लीजिए। यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे इस सर्किल के अंदर आप एक बात ध्यान से देखिएगा कि कार्बन के जो दो आपके बॉन्ड है, दो सिंगल बॉन्ड है, उन दोनों सिंगल बॉन्ड के बीच में जो आपका गैप है वो कितने का है, मतलब एंगल कितने का बन रहा है, 109 डिग्री 28 मिनट का एंगल यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो इस फाइनली आपने ये देखा कि ये चीज़ कौन पता लगाया था, वांट हाफ नाम के एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने पता लगाया था कि जो कार्बन परमाणु होते हैं एक समचतुष्फलक रेगुलर टेट्राहेड्रन में स्थित होता है, ठीक है। ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अब आगे आप आएंगे तो आगे आपका आता है यहाँ से निकल के कार्बनिक यौगिकों का वर्गीकरण की कार्बनिक यौगिकों का वर्गीकरण कैसे होता है, जिसको हम अभी नेक्स्ट टॉपिक में बताने का प्रयास आपको करेंगे।